स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने YouTube channel just smart knowledge में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम क्लास 11 का जो Political Science है उसका चैप्टर 4 है जिसका नाम है कार्यपालिका। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं स्क्रीन पे कि यहाँ पे मैंने चैप्टर 4 जो है वो विधायिका लिख रखा है। विधायिका आपका चैप्टर 5 है, ठीक है, ये आपका चैप्टर 4 का नाम है कार्यपालिका। मिस्टेक हो गई थोड़ी सी, आप उसे इग्नोर कीजिए, यहाँ ध्यान दीजिए। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में और क्या पढ़ना चाहिए, और इस चैप्टर को हम दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहला पॉइंट है हमारा कार्यपा जो कार्यपालिका है उसका अर्थ क्या है, यानी कि जो ये चैप्टर है हमारा इसका अर्थ क्या है बेसिकली। तो चलिए इसके अर्थ के बारे में हम जानते हैं, ठीक है। तो कार्यपालिका सरकार के उस अंग को कहते हैं जो कायदे कानूनों को संगठन में रोजाना लागू करते हैं, अर्थात जो कानून वगैरह बनते हैं संसद में उनको लागू करने का अधिकार होता है कार्यपालिका का, ठीक है। अब देखिए एक संक्षिप्त वर्णन ये है, कार्यपालिका सरकार का वह अंग जो नियमों कानूनों को लागू करता है और प्रशासन का काम करता है कार्यपालिका कहलाता है। कार्यपालिका विधायिका द्वारा स्वीकृत नीतियों और कानूनों को लागू करने के लिए जिम्मेदार है। अर्थात जो कार्यपालिका है वो संसद के द्वारा, यानी जो विधायिका है उसके द्वारा जो नीतियाँ, जो निर्माण, जो कानून बनाए गए हैं उनको लागू करने के लिए कार्यपालिका उत्तरदायी होती है, जिम्मेदार होती है। ये होती है कार्यपालिका। अब कार्यपालिका के सदस्य कौन-कौन होते हैं? तो देखिए कार्यपालिका में केवल राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या मंत्री ही नहीं, बल्कि इसके अंदर पूरा प्रशासनिक ढांचा जिसमें सिविल सेवा के सदस्य भी आते हैं। अर्थात जो कार्यपालिका है, यानी कि मान लीजिए अगर कोई कानून बना दिया विधायिका ने, तो उस कानून को विधायिका से निकलने के बाद उसको पूरा लागू करना, पालन करना, देखरेख करना, हर चीज़ में जो भी व्यक्ति उसमें सम्मिलित है वो सब कार्यपालिका के सदस्य, जैसे राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्री, मंत्री परिषद, पूरा प्रशासनिक ढांचा, सिविल सर्विस वाले जो व्यक्ति होते हैं वो भी। अब बात करते हैं राजनीतिक कार्यपालिका की। तो राजनीतिक कार्यपालिका में, यानी जो हमारी ये कार्यपालिका है, इस कार्यपालिका में सरकार के प्रधान और उनके मंत्रियों को सम्मिलित किया जाता है। सरकार का प्रधान कौन होता है? प्रधानमंत्री, और उनके मंत्रियों को यानी कि मंत्रिपरिषद को सम्मिलित किया जाता है। ये सरकार की सभी नीतियों के लिए उत्तरदायी होते हैं। राजनीतिक कार्यपालिका में प्रधानमंत्री को और प्रधानमंत्री यानी जो मंत्री होते हैं उनको और जो सरकार का प्रधान होता है उसे सम्मिलित किया जाता है, और ये सरकार जो है वो सभी नीतियों के लिए उत्तरदायी होती है। स्थायी कार्यपालिका कार्यपालिका की हम बात करें तो क्या होता है? देखिए स्थायी कार्यपालिका, स्थायी कार्यपालिका में जो लोग रोज रोज के प्रशासन के लिए उत्तरदायी होते हैं उन्हें सम्मिलित किया जाता है। अर्थात रोज रोज के जो नियम बनते हैं छोटे मोटे, ठीक है, उनको लागू करना, उनको देख रेख करना उनकी, तो इसे कहते हैं मतलब रोज रोज के प्रशासन। जैसे हमारे नगर निगम वगैरह हो गए, पंचायती राज व्यवस्था हो गई, तो ये सभी क्या होती है, ये हमारी स्थायी कार्यपालिका होती है, ठीक है।
तो आपको पता चला कि कार्यपालिका के बारे में। अब हम एक अलग-अलग बारे में बात करते हैं कि पूरे विश्व में अलग-अलग देशों में कितने प्रकार की कार्यपालिकाएं होती हैं। दोस्तों पीछे से थोड़ी वॉइस आ रही होगी किसी के चिल्लाने की, आप उस पर ध्यान मत दीजिए, आप वीडियो पे ध्यान दीजिए, ठीक है। तो देखिए पूरे विश्व में अलग-अलग देशों में अलग-अलग प्रकार की कार्यपालिकाएं होती हैं। तो सबसे पहली कार्यपालिका है अध्यक्षात्मक, ठीक है। तो एक सेकेंड इसको मैं छोटा कर दूं, एक सेकेंड, हाँ ये किया मैंने छोटा, हाँ देखिए अध्यक्षात्मक कार्यपालिका में क्या होता है, इसमें सारी शक्तियां जो होती हैं वो राष्ट्रपति के पास होती हैं और यह कार्यपालिका अमेरिका में स्थित है, ठीक है। फिर आता है संसदीय लोकतंत्र और संवैधानिक राजतंत्र। इसमें क्या होता है, इसमें जो राज्य की प्रधान है यानी देश के प्रधान महारानी होती है और सरकार का प्रधान होता है प्रधानमंत्री, जो कि कनाडा में माना जाता है, जो कि कनाडा में है, सॉरी। अब आती है अर्ध अध्यक्षात्मक, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, अर्ध अध्यक्षात्मक के अंतर्गत देखिए राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति कर, जो राष्ट्रपति है वह प्रधानमंत्री की और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है, उन्हें पद से हटा नहीं सकता क्योंकि वे संसद के प्रति उत्तरदायी होते हैं। और ये होता है फ्रांस में, ठीक है, मतलब फ्रांस में जो राष्ट्रपति है और प्रधानमंत्री है वो इस व्यवस्था के हिस्से हैं, ठीक है। अब बात करते हैं संसदीय व्यवस्था। तो संसदीय व्यवस्था जापान में स्थित है। इसमें राजा देश का और प्रधानमंत्री सरकार का प्रधान होता है, ठीक है। और ऐसी ही संसदीय व्यवस्था कहाँ पे है, इटली में संसदीय व्यवस्था है जिसमें राष्ट्रपति देश का और प्रधानमंत्री सरकार का, यानी कि इटली और जापान में संसदीय व्यवस्था है। अब एक संसदीय व्यवस्था की बात करें तो ये जर्मनी में है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि राष्ट्रपति नाम मात्र का प्रधान होता है और चांसलर, जो वहाँ का चांसलर होता है विधानसभा का जो विधायिका होती है उसका, तो वो होता है सरकार का प्रधान। अब संसदीय व्यवस्था क्या होती है ये आपको पता ही है। संसदीय व्यवस्था दो तीन प्रकार की होती है। एक प्रकार का जो अभी आपने जाना, अब ये दूसरे प्रकार की है कि संसदीय व्यवस्था में प्रधानमंत्री सरकार का प्रधान होता है। इस व्यवस्था में एक राष्ट्रपति या राजा होता है जो देश का नाम मात्र का प्रधान होता है। प्रधानमंत्री के पास वास्तविक शक्तियां होती हैं, जैसे Bharat, Germany, Italy, Japan, England और पुर्तगाल आदि देशों में यह व्यवस्थित है। तो संसदीय संसदीय व्यवस्था के बारे में आपको पता चला क्या है। अध्यक्षात्मक ये मैंने आपको भी बता ही दिया था क्या है, ठीक है। एक बार दोबारा से बता देता हूँ, सॉरी अभी हमने अध्यक्षात्मक जाना था। तो इस व्यवस्था के अंतर्गत राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री दोनों होते हैं, लेकिन उसमें राष्ट्रपति को दैनिक कार्यों के संपादन में महत्वपूर्ण शक्तियां प्राप्त हो सकती हैं। फ्रांस और रूस और श्रीलंका में ऐसी व्यवस्था देखी गई है। अब हम भारत में संसदीय कार्यपालिका के बारे में बात कर लेते हैं कि भारत में संसदीय कार्यपालिका कैसी है। तो सबसे पहले हम जानते हैं, पहला पॉइंट है कि भारत, एक सेकेंड, हाँ तो हमारा टॉपिक है भारत में संसदीय कार्यपालिका। पॉइंट फ़र्स्ट है हमारा कि चुनौती किस प्रकार की सरकार हो, यानी कि यह चुनौती है भारत, चुनौती थी कि भारत में किस प्रकार की सरकार को हमें अस्तित्व में लाना चाहिए, ठीक है। तो संविधान निर्माण के समय संविधान निर्माताओं के सामने एक चुनौती यह भी थी कि वे किस प्रकार की सरकार का निर्माण करें जो कि जनता की अपेक्षाओं के प्रति संवेदनशील हो, जवाबदेह हो और ऐसा ना हो केवल संसदीय कार्यपालिका में ही संभव था, ठीक है। तो ऐसा जो काम था वो केवल संसदीय कार्यपालिका में ही संभव था। वो कैसे? देखिए, संसदीय व्यवस्था उन्होंने अपनाई तो किस कारण से अपनाई? पहला पॉइंट, संविधान निर्माण के निर्माताओं ने तय किया कि संसदीय व्यवस्था में कार्यपालिका विधायिका या जनता के प्रति उत्तरदायी होती है और नियंत्रित भी होती है। यानी जो कार्यपालिका वो जनता के प्रति भी उत्तरदायी होती है और विधायिका के अंतर्गत काम करती है, उसके नियंत्रण में होती है। इसलिए संविधान और राष्ट्रीय और इसलिए संविधान में राष्ट्रीय और प्रांतीय दोनों ही स्तरों पर संसदीय कार्यपालिका की व्यवस्था को स्वीकार किया गया, राष्ट्रीय स्तर पर भी और प्रांतीय स्तर पर भी। भारत में इस व्यवस्था में राष्ट्रपति औपचारिक प्रधान होता है तथा प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद राष्ट्रीय स्तर पर सरकार चलाते हैं और राज्यों के स्तर पर राज्यपाल होते हैं, मुख्यमंत्री होते हैं और उनकी मंत्रिपरिषद होती है, ठीक है। औपचारिक रूप से संघ की कार्यपालिका शक्तियां राष्ट्रपति को ही दी गई हैं, परंतु वास्तविक रूप से प्रधानमंत्री तथा मंत्रिपरिषद के माध्यम से ही राष्ट्रपति इन शक्तियों का प्रयोग कर सकता है। अभी हम राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में आगे भी जानेंगे, तो आप यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, ठीक है। अभी हम आगे भी जानेंगे इसके बारे में। तो ये है हमारा कि संसदीय व्यवस्था क्या थी, ठीक है। तो संसदीय व्यवस्था आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपना जो अगला पॉइंट है। तो ये जो पॉइंट है राष्ट्रपति शक्ति विशेष अधिकार और आवश्यकता, इसको दोस्तों हम करेंगे अगली वीडियो में, ठीक है। तो इस वीडियो में हम जो हमारा लास्ट टॉपिक है उसको करते हैं, ठीक है। तो प्रधानमंत्री की शक्तियों के बारे में, यानी कि राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री की शक्तियों के बारे में हम एक ही वीडियो में कवर कर लेंगे। तो अभी लास्ट टॉपिक में हम बात करते हैं स्थायी कार्यपालिका यानी कि नौकरशाही के बारे में। तो नौकरशाही से ही, इस शब्द से ही आपको पता चल रहा है कि क्या है, यानी कि यूपी यूपीएससी वगैरह के जो लोग होते हैं उन्हीं के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले होती है नागरिक सेवा। नागरिक सेवा क्या है? कार्यपालिका में मुख्यतः राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रीगण और नौकरशाही या प्रशासनिक मशीनरी का एक विशाल संगठन सम्मिलित होता है। अतः जो कार्यपालिका है उसमें राष्ट्रपति सम्मिलित होते हैं, प्रधानमंत्री, मंत्रीगण भी होते हैं, नौकरशाही यानी कि प्रशासनिक जो मशीनरी होती है वो भी होते हैं। तो ये सभी जो क्या है, एक नागरिक सेवा होती है, जिसे मतलब एक सेवा होती है जिसे हम नागरिक सेवा कहते हैं। ये सभी क्या कहते हैं, लोगों के लिए अपनी सेवाएं प्रदान करते हैं, इसलिए इसे हम नागरिक सेवा कहते हैं।
नौकरशाही में सरकार के स्थायी कर्मचारी के रूप में कार्य करने वाले प्रशिक्षित और प्रवीण अधिकारी नीतियों को बनाने में तथा उन्हें लागू करने में मंत्रियों का सहयोग करते हैं। अब नौकरशाही में क्या होता है कि सरकार के स्थायी कर्मचारी के रूप में ये जो मंत्री होते हैं उनकी नीतियों को बनाने में, उनको लागू करने में, और ठीक है, तो ये जो नौकरशाही होती है ये क्या करती है, सहायता करती है, ठीक है, उनकी नीतियों को बनाती है, प्रशिक्षित करती है। अब एक दक्ष प्रशासनिक मशीनरी क्या होती है ये भी जान लीजिए। भारत में एक दक्ष प्रशासनिक मशीनरी मौजूद है, लेकिन यह मशीनरी राजनीतिक रूप से उत्तरदायी है। इसका अर्थ है कि नौकरशाही राजनीतिक रूप से तटस्थ है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये आपका एक क्वेश्चन भी बन सकता है। इस क्वेश्चन को हम दोस्तों इसका आंसर, मतलब ये वैसे तो आपका आंसर है, लेकिन कभी ये छः नंबर में आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा। तो जब हम क्वेश्चन वाली सीरीज़ करेंगे उस सीरीज़ में मैं आपको इसका आंसर ज़रूर बताऊंगा, ठीक है। तो अभी के लिए आप बस इतना समझ लीजिए कि भारत में एक दक्ष प्रशासनिक मशीनरी जो है वो मौजूद है, ठीक है, जो कि क्या है, राजनीतिक रूप से उत्तरदायी होती है, ठीक है, इसलिए इसे राजनीतिक रूप से तटस्थ कहा जाता है, ठीक है। प्रजान एक एक सेकेंड, हाँ, प्रजातंत्र में सरकारें आती जाती रहती हैं। ऐसी स्थिति में प्रशासनिक मशीनरी की यह जिम्मेदारी है कि वह नई सरकार को अपनी नीतियां बनाने और उन्हें लागू करने में मदद करे। यानी कि जो प्रशासनिक मशीनरी है उससे इससे मतलब नहीं होना चाहिए कि कौन सी सरकार आ रही है, कौन सी सरकार जा रही है। बस इससे मतलब होना चाहिए कि अगर कोई सरकार अपने काम करने के साल से पहले गिर गई है तो उसके लिए और आने वाली सरकार के लिए नीतियां बनाए और उनको लागू करने में मदद करे, ठीक है। फिर आता है नौकरशाही के सदस्यों का चुनाव कैसे होता है। तो देखिए, नौकरशाही में अखिल भारतीय सेवाएं आती हैं, प्रांतीय सेवाएं होती हैं, स्थानीय सरकार के कर्मचारी होते हैं, लोक उपक्रमों के तकनीकी एवं प्रबंध प्रबंधकीय अधिकारी भी सम्मिलित होते हैं, ठीक है। तो इन सभी का चुनाव कैसे होता है वो देखिए। इन सभी का चुनाव इस तरह से होता है कुछ। भारत में सिविल सेवा के सदस्यों की भर्ती की प्रक्रिया का कार्य संघ लोक सेवा आयोग, संघ लोक सेवा आयोग करता है, जो कि यूपीएससी होता है, यूपीएससी को सौंपा गया है। ऐसी, ऐसा ही लोक सेवा आयोग राज्यों में भी बनाया गया, जिन्हें राज्य लोक सेवा आयोग कहते हैं। यानी कि इनकी भर्ती कैसे की जाती है, यूपीएससी के एग्जाम के जरिए भारत में सिविल, जो सिविल सेवा के सदस्य होते हैं उनकी भर्ती की प्रक्रिया की जाती है, जो कि किसके हाथ में होती है, संघ लोक सेवा आयोग। ये होता है केंद्रीय स्तर पर। वहीं राज्य स्तर पर होता है राज्य के लोक सेवा आयोग के हाथ में ये सभी, ठीक है। अब ये राज्य का लोक सेवा आयोग क्या होता है ये भी जान लीजिए। तो लोक सेवा आयोग के सदस्यों का कार्यकाल निश्चित होता है, यानी कि चार पाँच साल का जो भी होता है। अभी आ, मुझे इस बारे में पता नहीं है कि कितना है, कभी आ, वक्त लगेगा तो जरूर बताऊंगा कि लोक सेवा आयोग के सदस्यों का कार्यकाल निश्चित होता है। उनको सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के द्वारा जांच के आधार पर निलंबित या अपदस्थ किया जाता है और नियंत और आ, मतलब कि उन्हें स्थापित भी किया जाता है, अर्थात उन्हें चुना जाता है। अब लोक सेवकों की नियुक्ति कैसे की जाती है, एक तो हो गया कि हमारा लोक सेव सॉरी दोस्तों, अब है कि लोक सेवकों की नियुक्ति। तो लोक सेवकों की नियुक्ति कैसे की जाती है? देखिए, लोक सेवकों की नियुक्ति दक्षता व योग्यता के आधार पर बनाकर की जाती है। संविधान ने पिछड़े वर्गों के साथ साथ समाज के सभी वर्गों को सरकारी नौकरशाही बनने का मौका दिया है। इसके लिए संविधान दलित और आदिवासियों के लिए आरक्षण की व्यवस्था करता है। अर्थात लोक सेवा की नियुक्ति के लिए दक्षता, यानी कि उनकी जो पढ़ाई है उसके आधार पर, शरीर की योग्यता के आधार पर, दिमाग की योग्यता के आधार पर इन लोक सेवकों की नियुक्ति की जाती है। अब संविधान ने क्या किया है कि जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं, जैसे दलित और आदिवासी, इन सभी को तो आरक्षण दे दिया है, लेकिन साथ ही जो संविधान, जो समाज में बाकी वर्ग हैं उनके लिए भी उन्हें लोक सेवकों की नियुक्ति के लिए मौका दिया है, ताकि वो भी सरकार में अपनी जो मतलब कि उपस्थिति है उसे दर्ज करवा सकें। अब सिविल सेवाओं का वर्गीकरण कैसे किया जाता है? तो सिविल सेवाओं के वर्गीकरण में सबसे पहला आता है अखिल भारतीय सेवा। तो अखिल भारतीय सेवा जैसे भारतीय प्रशासनिक सेवा होती है, भारतीय पुलिस सेवा होती है। प्रशासनिक सेवा इन द सेंस जब चुनाव वगैरह होते हैं, ठीक है, उस समय ये काम आती है। और भारतीय पुलिस सेवा तो पता है आपको 24 घंटे ही रहती है। अब आती है केंद्रीय सेवाएं। तो केंद्रीय सेवाओं के अंतर्गत भारतीय विदेश सेवाएं होती हैं, भारतीय सीमा शुल्क होता है, यानी कि जो केंद्रीय स्तर पर काम होता है वो। फिर आता है प्रांतीय सेवा, इसमें डिप्टी कलेक्टर, बिक्री कर अधिकारी, यानी कि जो कर वाले अधिकारी होते हैं, ठीक है। उसके बाद है अगला भारतीय प्रशासनिक सेवा। भारतीय प्रशासनिक सेवा आईएएस तथा भारतीय पुलिस सेवा आईपीएस के उम्मीदवारों का चयन संघ लोक सेवा आयोग करता है। <coughs> माफ़ी करना दोस्तों। अब है कि किसी जिले का अधिकारी कलेक्टर या उस जिले में सरकार का सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी होता है, ये सामान्यतः आईएएस का स्तर स्तरीय अधिकारी होता है। तो आपको पता चला कि सिविल सेवाओं का वर्गीकरण कैसे होता है, अखिल भारतीय सेवाओं के आधार पे, केंद्रीय सेवाओं के आधार पे और प्रांतीय सेवाओं के आधार पे, ठीक है। तो आई होप, आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को अगर आपको पसंद आई है आपको ये वीडियो, तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना, ठीक है। हालांकि वीडियो आपकी 15 मिनट के अराउंड हुई होगी, तो ज़्यादा बड़ी नहीं है, पूरा देखिएगा। चलिए दोस्तों, मिलेंगे अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद, Jai Hind.